स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज बात करेंगे स्टाफ नर्स के हर उस मुद्दे पे जिसको लेकर के स्टाफ नर्सें जो हैं परेशान हैं, जिसमें सबसे बड़ा मुद्दा ये है इनके परीक्षा से संबंधित जो एडमिट कार्ड है वो अभी तक जारी नहीं हुआ है। प्रारंभिक परीक्षा का जो एडमिट कार्ड है वो नहीं जारी हुआ है। और दूसरी चीज़, परीक्षाओं के विषय में बहुत सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं। क्या परीक्षा कैंसिल होने वाला है? अगर कैंसिल होगा तो कैसे हमें पता चलेगा? अगर नई डेट घोषित होने वाली है तो कैसे घोषित होगी? और दूसरी चीज़, AyurBhaskar Institute जो 19 मार्च को प्रारंभिक परीक्षा कराने जा रहा है प्रादेशिक स्तर पर, वह किस प्रकार से आपको ज्वाइन करना है, कैसे देना है, तो इस सभी महत्वपूर्ण विषयों पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आयुर्वेद से किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं या कोई भी इंफॉर्मेशन आपको आयुर्वेद से रिलेटेड चाहिए तो हमारे चैनल को ज्वाइन कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। बात करते हैं, जैसा कि आप सभी को पता है कि आयुर्वेद स्टाफ नर्स की प्रारंभिक परीक्षा की जो तिथि है 22 मार्च को घोषित है और आयोग ने अपने परीक्षा के कैलेंडर में यह तिथि जो है घोषित की हुई है। जैसे कि अन्य परीक्षाएँ इसके पहले हुई हैं, जनवरी में जो परीक्षाएँ हुई हैं और फरवरी में भी कुछ परीक्षाएँ हुई हैं, उस कैलेंडर के हिसाब से एक परीक्षा जो है वह 17 मार्च को थी जिसे कैंसिल किया गया है। लेकिन आपको दिमाग में ये रखना है कि आपकी जो परीक्षा तिथि है 22 मार्च को है, अभी इसके विषय में कुछ कहा नहीं गया है। ये चीज़ दिमाग में रखना है कि अभी आयोग ने 22 मार्च को होने वाली प्रारंभिक परीक्षा के विषय में कुछ नोटिस नहीं दिया है, कुछ कहा नहीं है। तो इसलिए आपको क्या करना है, परेशान नहीं होना है। आपको एकदम डिटेल में बताएँगे, एकदम आराम से समझिए इस बात को कि कैसे अगर परीक्षा का जो डेट है आगे जाता है तो किस हिसाब से आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। आपको जो भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगी। कैसे आपको ऑफिशियल वेबसाइट से नोटिफिकेशन मिलेगी, कैसे अधिसूचना अगर जारी होती है तो वो कैसे आपको प्राप्त होगी, ये सारी चीज़ें बताएँगे। सबसे पहले बात करते हैं कि जो आयोग ने जो भर्ती का परीक्षा की जो तिथि है उससे संबंधित जो चीज़ें लिखित में उन्होंने दी है उस पर बात करते हैं। और हम ये बताएँगे कि ये भी, ये जो टाइम टेबल है आप भी इसको प्राप्त कर सकते हो, उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आप प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे साफ-साफ शो हो रहा होगा कि यह जो परीक्षा कार्यक्रम है यह 12 जनवरी को आयोग के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड किया गया।
12 जनवरी 2024 को, जिसके अनुसार यदि आप देख पा रहे होगे, जिसके अनुसार यदि आप देख पा रहे होगे तो यहाँ पे साफ-साफ बहुत सारी परीक्षाओं की जो तिथि है मेंशन है। हम शुरू से बात करते हैं, जैसे आरक्षित परीक्षा 28, आरक्षित 4, फिर कह रहा है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आदि प्रारंभिक 11, आरक्षित। फिर उसके बाद से आप अगर आएंगे 17 मार्च का जो पेपर है, तो कुछ परीक्षाएं जो हैं इसमें से उनकी तिथि आगे खिसका दी गई है। आ, कुछ जो है आयोग के व्यक्तिगत पहलू हो सकते हैं, नियम हो सकते हैं। हमारी जो मेन जो मुख्य मुद्दा है, हमारा बात करने का जो टॉपिक है वह है आयुर्वेद स्टाफ नर्स और यूनानी स्टाफ नर्स की परीक्षा के बारे में। तो स्टाफ नर्स यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं, यूनानी और आयुर्वेदिक जो स्टाफ नर्स हैं पुरुष और महिला, इनकी प्रारंभिक परीक्षा जो है 22 मार्च को होने वाली है। अभी भी हम यही कह रहे हैं कि 22 मार्च को होने वाली है, क्योंकि अभी तक आयोग ने कोई ऑफिशियल जो नोटिस है जारी नहीं किया है कि एग्जाम होगा कि नहीं होगा। तो कई लोग जो है अपने मन से बातें कर रहे हैं, उस पर बात करना ठीक नहीं है। अब आगे बात करते हैं, आपकी इसी टाइम टेबल में एक और डेट मेंशन है जो मुख्य परीक्षा को लेकर के है, और वह मुख्य परीक्षा आपका 9 जून को निर्धारित किया गया है। कब निर्धारित किया गया है? 9 जून को। उसे भी देख लेते हैं। तो 9 जून का जो परीक्षा कार्यक्रम है यहाँ पे आप देखिएगा, यह जो है 9 जून को साफ-साफ मेंशन है। तो जब आपकी प्रारंभिक परीक्षा 22 मार्च को हो, हो जाएगी तो 9 जून को यह मुख्य परीक्षा भी हो जाएगी। और अगर किसी कारणवश परीक्षा टलती है तो आयोग लिखित में नोटिस जारी करके यह जो है इंफॉर्मेशन अपने साइट पे अपलोड करेगा, जिसमें लिखित जो है जानकारी दी जाएगी कि किन कारणों से आपके एग्जाम की डेट बढ़ी है। जहां तक मेरी संभावना है तो आप सभी को परेशान नहीं होना, होना चाहिए। आप सभी को लगभग 18 तारीख तक इंतजार करना चाहिए, 18 मार्च तक। और 18 मार्च, आज 14 मार्च है, 18 मार्च तक अगर आप इंतजार करते हो तो देर सबेर अगर टाइम टेबल, अ, जो है दिया हुआ है तो देर सबेर एडमिट कार्ड भी रिलीज हो जाएगा। अगर डेट कैंसिल करनी होती तो अभी तक आपके पास ऑफिशियल जो नोटिस है आ गया होता, पता चल गया होता। तो ऐसा अभी कुछ हुआ नहीं है। परीक्षाएं जो है लखनऊ में ही केंद्र जो है बनेंगे, सारा निर्धारण जो है आ-, आयोग द्वारा किया जा चुका है, तो परीक्षाएं हो सकती हैं। अगर कैंसिल होंगी तो बस शर्त यही है कि वो अधिसूचना जारी करेगा, नोटिफिकेशन देगा, जिसमें सारी चीज़ें बाकायदा लिखी होंगी। और अगर एग्ज़ाम होना है तो एडमिट कार्ड आपके एग्ज़ाम से 3 से 4 दिन पहले भी आ सकते हैं, तो पॉजिटिव रहिए। अब बात करते हैं जो मेन जो पॉइंट है उस पर। जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि AyurBhaskar Institute जो है आपकी प्रारंभिक परीक्षा जो है आयोग से पहले कराने जा रहा है, वह भी 19 मार्च को। कब परीक्षा होने जा रही है? 19 मार्च को। यह डेट आप नोट कर लीजिएगा।
19 मार्च को आपकी जो प्रारंभिक परीक्षा है हमारे द्वारा कराई जाएगी। यह परीक्षा आपको हम इसलिए करा रहे हैं, आप चाहे कहीं से भी पढ़े हो, उत्तर प्रदेश से हैं, अगर आपने आयुर्वेद स्टाफ नर्स का फॉर्म भरा है, तैयारी आपकी पूरी है, आप समझ रहे हो कि नहीं आपकी तैयारी पूरी हो चुकी है, तो हम यह परीक्षा जो है 19 मार्च को कराने जा रहे हैं। आप इसमें पार्टिसिपेट कीजिए, परीक्षा अटेम्प्ट कीजिए और अपने आप को परखिए कि आप किस हिसाब से इस परीक्षा में अंक लाते हो, तो आप आयोग की जो प्रारंभिक परीक्षा होगी उसमें कैसे अंक अर्जन करेंगे। अब बात कर, करते हैं कि कैसे इस परीक्षा में आप सम्मिलित हो सकते हो। तो सबसे ज़रूरी चीज़ है आपको गूगल साइट पे चले जाना है, गूगल में जा कर के आयुर्भास्कर सर्च करना है। हमारा जो होम पेज आएगा वहाँ से आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो, या एक और प्रोसेस है, आप डायरेक्ट जो है प्ले स्टोर पे चले जाइए, वहाँ पे आयुर्भास्कर सर्च कर दीजिएगा। सर्च करने के लिए जो स्पेलिंग है A Y U R B H A S K A R, यह जो है आपको प्ले स्टोर में लिखना है। जो ही आप सर्च करोगे हमारी ऐप आएगी, उस ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके वहाँ पे दो ऑप्शन देगा लॉगिन करने का, व्हाट्सअप और अनदर मेथड। तो व्हाट्सअप से आपको लॉगिन नहीं करना है, अनदर मेथड से लॉगिन लॉगिन करना है। मोबाइल नंबर डालिए, लॉगिन हो जाएगा। अपना नाम और ईमेल आईडी डाल करके एक प्रोफाइल क्रिएट कर लीजिए और आपको प्रोफाइल के पास तीन ऐसी लाइनें मिलेंगी, अभी हम दिखा भी देंगे, तीन लाइनें मिलेंगी। जब यहाँ पे क्लिक करोगे तो एक ऑप्शन खुलेगा आपका, एक ऑप्शन खुलेगा फ्री मटेरियल का। किसका? Free study material, free study materials. आपको इस प्रारंभिक परीक्षा के लिए कोई फीस नहीं देनी है, चाहे आप हमसे पढ़े हैं चाहे किन्हीं से भी पढ़े हैं, उससे कोई मतलब नहीं है। आप बस हमारी संस्था ये चाहती है, हमारा जो इंस्टीट्यूट है बस ये चाहता है कि आपकी परख हो कि आपने तैयारी किस हिसाब से किया है। अब हम बताते हैं कि हमारी परीक्षा का पैटर्न क्या होगा, किस हिसाब से क्वेश्चन होंगे। जो PRE EXAM AyurBhaskar Institute कराएगा, जो PRE EXAM हमारे द्वारा कराया जाएगा, उसमें सेम आयोग के पैटर्न पे ही, हाँ जी, यूपीपीएससी का जो एग्ज़ाम पैटर्न है आयुर्वेद स्टाफ नर्स के लिए, उसी के पैटर्न पे आपकी परीक्षा में जो सारी चीज़ें हैं सम्मिलित होंगी। पैटर्न समझा देते हैं। आयुर्वेद के सेक्शन से, आयुर्वेद का जो सेक्शन है उससे आपको 120 क्वेश्चन दिए जाएंगे। कितने? 120 क्वेश्चन। आपने सिलेबस देखा होगा तो आपके आठ सब्जेक्ट उसमें मेंशन है, आठों सब्जेक्ट से क्वेश्चन आपके बनेंगे। और अदर जो सब्जेक्ट है, अदर सब्जेक्ट, तो अदर सब्जेक्ट में आपका हिंदी, हिंदी से आपको 20 प्रश्न दिया जाएगा।
जीके जीएस है, जीके जीएस जिसमें आपका मैथ से भी प्रश्न होगा और साइंस से भी प्रश्न होगा। यह जो प्रश्न होंगे टोटल 30 होंगे, तो 30 और 20 ये टोटल 50 प्रश्न जो हैं ये होंगे। तो 120 और 50 टोटल जो है 170 प्रश्न हम आपको देने वाले हैं। 170 प्रश्न में आपका जो मॉडल एग्जाम है वो तैयार किया गया है, मॉडल पेपर आपका बनाया गया है 170 प्रश्नों का। समय सीमा आयोग के अनुसार ही होगी, तीन घंटे का समय आपको दिया जाएगा। दूसरी चीज, माइनस मार्किंग आयोग के हिसाब से ही होगा, आपको पहले से ही पता है। आपके PRE EXAM में माइनस मार्किंग भी है, PRE EXAM में माइनस मार्किंग है, आप जान लीजिए जिनको नहीं पता है। निगेटिव मार्क पर रॉन्ग आंसर पे आपको पॉइंट थ्री थ्री मिलेगा निगेटिव मार्क, और अगर आप सही आंसर देते हो तो आपको हर प्रश्न पे दशमलव पाँच जीरो मिलेगा। हर सही प्रश्न पे आपको आधा नंबर दिया जाएगा, गलत प्रश्न पे दशमलव तीन तीन कटेगा। ये चीज़ दिमाग में रखना है, ये माइनस नंबर आपको मिलेगा, ये काट लिया जाएगा, ठीक है। तो जो ना आए उस प्रश्न को छोड़ देना है। कुल जो मार्क है, टोटल मार्क जो है आपका आयोग के अनुसार ही होगा, पचासी नंबर का जो पेपर है आपका होगा। तो हमने क्या बताया, आप कहीं से भी पढ़े हो, यूपी से बिलोंग करते हो और आपकी तैयारी बेहतरीन है, आकलन करना चाहते हैं अपनी तैयारी की, तो 19 मार्च को जो आयुर्वेद स्टाफ नर्स की परीक्षा AyurBhaskar Institute कराने जा रहा है, तो उसमें आप सम्मिलित हो जाइए। एक चीज़ और बता दें आपको, बहुत ही एक सुनहरा अवसर है आपको सारे प्रश्नों को एक जगह पे याद करने का, सीखने का, अपने आप को आकलन करने का एक बहुत ही बेहतरीन अवसर है। एक चीज़ और बता दें, जो भी आयुर्वेद स्टाफ नर्स की कहीं से भी तैयारी कर रहे हैं, कहीं आप पढ़ाई भी कर रहे हो, चाहे आप first year GNM ayurveda staff nurse के अभ्यर्थी हो, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकेंड ईयर में हो, लास्ट ईयर में हो, या प्रसूति की परीक्षा देने जा रहे हो, तो सभी लोग, आप बेशक में तैयारी कर रहे हो ना कर रहे हो, हम चाहेंगे कि सभी लोग इस मॉडल टेस्ट पेपर को अटेम्प्ट करें, ऐप डाउनलोड करें और लॉगिन करें और इस टेस्ट में सम्मिलित हो जाएं। और जैसे ही आप टेस्ट कंप्लीट करते हो 19 तारीख को, तो 20 तारीख को, 20 मार्च को नाइट में, 20 मार्च को रात को हम इस टेस्ट का जो रिजल्ट है अनाउंस करेंगे। रिजल्ट जो है अनाउंस होगा आपका 8 से 9 बजे रात को आपका जो रिजल्ट है अनाउंस कर दिया जाएगा हमारे द्वारा। यह रिजल्ट अनाउंस होगा, यह भी बताया जाएगा किसने टेस्ट में कितने सही क्वेश्चन किए, कितने गलत क्वेश्चन किए, कितना समय लिया और उनका मार्क क्या है, पूरे स्टेट में रैंक क्या है।
तो अगर आपके रैंक स्टेट में एक, दो, तीन, चार, पाँच, दस तक अगर रैंक आते हैं, मतलब पूरे स्टेट में अगर आप दसवां स्थान भी अगर प्राप्त करते हो तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपके PRE EXAM जो है निकल जाएंगे, क्योंकि सारे जो प्रश्न हैं हमारे द्वारा एनालिसिस करके बनाए गए हैं। हर पाठ्यक्रम के हर टॉपिक को टच किया गया है, कोई भी क्वेश्चन उसी तरह से उठा के नहीं दिया गया है और प्रश्न जो है आपके पाठ्यक्रम पे आधारित है। तो आप एक सकारात्मक सोच के साथ इस परीक्षा की तैयारी कीजिए। और रही बात आपके 22 मार्च की जो प्रारंभिक परीक्षा है डेट आने की, तो वो भी कोई चिंता की विषय नहीं है। डेट आगे बढ़ेगी तो वो भी इंफॉर्मेशन आपको हमारे द्वारा दिया जाएगा। एडमिट कार्ड रिलीज होगा तो भी हमारे द्वारा बताया जाएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर जो चीज़ इससे संबंधित आपको नहीं समझ में आती तो वीडियो में कमेंट कीजिए, आपके कमेंट में ही आपके क्वेश्चन का जो आंसर है दे करके उसे निपटा दिया जाएगा।